कमेंट और शेर तक ही सीमित नहीं रहा अब ये बिच्छडे हुऊ को अपनों से मिलाने का भी जरिया बन चुका है सालों से लापता कई लोग फेस्बुक के जरिये घरवापसी कर चुके हैं ऐसा ही एक मामला सीकर में सामने आया है तेरह साल बाद बेटा घर लोटा तुमा की आँखे खुशी से चलक पड़ी और उसने अपने बेटे को गले से लगा लिया सीकर के लक्षमन गड़ का रहने वाला बंटी 20 फरवरी 2005 को घर के बाहर खेल रहा था खेलते खेलते वो अच्छानक लापता हो गया उसके परिवार वालों ने उसे बहुत तलाशा लेकिन उसका कोई सुराग नहीं मिला परिवार में मान लिया यहांने बंटी को हमेशा के लिए फोग दिया लेकिन किसे पता था कि बंटी को खोल हुए घर का रास्ता फेस्बुक के जर्या मिलेगा जी हां तेरा साल बाद बंटी फेस्बुक के जर्या अपने परिवार से दुबारा मिल पाया बंटी के घर आने से मालो घर वालों की खुश्यों का ठिकाना नहीं है बंटी ने बताया कि उसे एक साथू बहला फुसला कर अपने साथ असम ले गया था वहां वो उसे नौकर बना कर रखता था वहां से एक दिन बंटी भाग निकला और जैसे तैसे जैपुर पहुंचा वहां मजदूरी की और फिर जोद्पुर पहुंचा वहाँ भी गुजारा करने के लिए धरों में काम किया और एक दिन फेस्बुक पर उसने अपने भाई को तराशने में काम्याभी हासिल कर ली कटना मुझे यहाँ से एक बाबा लेगे था और मुझे इस टेंड तक याद है उसके बाद कुछ भी याद नहीं मुझे तो फिर यह जो संप्रक कैसे हुआ मैं चाचा का लड़का है गोरो उससे मेरी एक मेने पहले बात हुई है फेस्बुक पही द्वारा उससे फिर मैंने चेट होगा रखिया और फिर उसका फेस्बुक से नमबलिया फिर उससे बात करी फिर में गर्पया वाकई सोशल मीडिया का जलवा है है निराला एक और जहां इसका दुरुपयोग लोगों की जिन्दगिया तबाह कर रहा है तो ही कई मामलों में ये प्लेटफॉर्म कईयों के लिए संजीवनी का काम कर जाता है बंटी इसकी सबसे नई मिसाल है अशोक शेखावर जी मीडिया सीकर